Hello future doctor, this is Praveen Yadav from Uttar Pradesh University of Medical Science Saifai. जैसा आपको पता है कि एनसीआर सीरीज चल रही है, एनसीआर सीरीज़ का फुल फॉर्म है एनसीईआरटी कंप्लीट रिवीजन सीरीज। ये सीरीज़ पूरा इलेवन ट्वेल्थ की कराई जाएगी। जैसा हमने ट्वेल्थ का पूरा लगभग करवा दिया है, लगभग 10 से 12 चैप्टर हो चुके हैं और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसको आप देख सकते हैं। इलेवंथ का जो पार्ट लेकर आ रहे हैं वो Abhinav Yadav MBBS student MLN Motilal Nehru medical college से वो अपना सीरीज़ कंप्लीट करवाएंगे। इलेवंथ का पार्ट, इलेवंथ का पार्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ह्यूमन फिजियोलॉजी, प्लांट फिजियोलॉजी, बाकी के चैप्टर्स। तो इलेवंथ के जो चैप्टर्स हैं उसको आप विशेष से ध्यान देंगे। जो है जो ये सीरीज़ लेकर आ रहे हैं अभिनव यादव लेकर आ रहे हैं, जो 2020 बैच मोतीलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज से हैं। तो ये सीरीज़ पूरी वो कंप्लीट कराएंगे पूरी इलेवंथ की बायो, और बाकी के चैप्टर्स इंपॉर्टेंट जो होगा वो लेकर आएंगे। बाकी हम सीरीज़ कंटिन्यू कर ही रहे हैं ट्वेल्थ का, और बाकी आप लोग को इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम बीच बीच में बताते रहेंगे और वो भी काफ़ी आपकी मदद करेंगे जो है। तो आइए हम इसको स्टार्ट करते हैं। जो एक्सक्लूसिव पॉइंट है एनसीईआरटी का सेकंड पार्ट का एक पार्ट हो चुका है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हैं। वहाँ पे हमने एनसीईआरटी के जो डाटा थे वो एक जगह रख के करवा दिए हैं, तो आपको बहुत वहाँ से हेल्प मिल सकती है। अगर आपको कोई डाउट्स हो रहा है तो Instagram लिंक है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से अपने डाउट्स फिजिक्स के क्लियर कर सकते हैं, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। तो let's start this video without wasting of time. World population day ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। नो टबैको डे इकतीस मई को मनाया जाता है। वर्ल्ड इन्वायरमेंटल डे पाँच जून को मनाया जाता है। वर्ल्ड हेल्थ डे सात अप्रैल को मनाया जाता है। वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे बाईस मई, वर्ल्ड ओजोन डे सोलह सितंबर। CPPNET 2019 का एक क्वेश्चन रहा है। वर्ल्ड कैंसर डे चार फरवरी, वर्ल्ड टबैको डे चौबीस मार्च, वर्ल्ड अर्थ डे बाईस अप्रैल, CPPNET 2018। ये कुछ फुल फॉर्म है जो एनसीईआरटी के फुल फॉर्म है, हम एक जगह कर लिए हैं, तो आपको ये पूरी फुल फॉर्म जो एनसीईआरटी के हैं आपको एक ही जगह मिल जाएंगे, बहुत ही हेल्पफुल आपके लिए होंगे। इसमें हम बताएंगे जो फुल फॉर्म पूछा है, जैसे जीएनआरएच का है तो ये जीएनआर गोनाडोट्रॉफिन रिलीजिंग हार्मोन, ये 2019 में CPPNET में पूछा गया था। बीच बीच में हम ये बताते चले जाएंगे कि CPPNET दो के जो क्वेश्चंस हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे आपको क्वेश्चन पेपर भी नहीं मिलता। हालांकि 2020 से तो अब तो सीबीटी बेस्ड हो रहा है, 2021 में भी सीपीटी, सीबीटी बेस्ड होने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड। और 2019 में जब हमने एग्जाम दिया था तो 2019 तक तो पेन पेपर बेस्ड होता था, लेकिन क्वेश्चन पेपर सबमिट कर लिए जाते थे। लेकिन 2019 के हमको जो क्वेश्चंस याद हैं या 2018 के जो हमने क्वेश्चंस पता किए हैं, 2020 के क्वेश्चंस, तो बीच-बीच में आपको लोग को बताते रहे हैं। पीएमसी क्या है, pollen grain mother cell, MMC क्या है, mega spore mother cell, LH luteinizing hormone, FSH follicular stimulating hormone, GnRH gonadotropin releasing hormone बहुत इंपॉर्टेंट है। एचसीजी ह्यूमन क्रोनिक गोनाडोट्रॉफिन, H P L human placental lactogen, C D R I central drug research institute जो कि लखनऊ में है, तेरह मार्च दो हज़ार तेरह को ये जो है सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट बना था। सहेली आप बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप विशेष ध्यान देंगे, वीकली ली जाती है। R C H reproductive and health care, M M R maternal mortality rate, I M R infant mortality rate, I U D S intra uterine device बहुत इंपॉर्टेंट है, जितने इंट्रा यूटेराइन डिवाइस है, कॉपर टी, कॉपर टी जो है, जितनी भी इंट्रा यूटेराइन डिवाइस है, कॉपर सेवन मल्टीलोड तीन सौ पचहत्तर, सारी आप याद कर लेंगे जो है। और जो हार्मोनल है उसको भी याद कर लेंगे, हार्मोनल जो पिल्स हैं जो उसको भी आप याद कर लेंगे। M T P medical termination of pregnancy विशेष ध्यान देंगे, हम वीडियो इसकी करवा चुके हैं रिप्रोडक्टिव हेल्थ वाले में, आप वहां से प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। A R T assisted reproductive technology, I V F in vitro fertilization, Z I F T zygote intrafallopian transfer, zygote intrafallopian transfer और गैमेट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर और intra I C S I intra cytoplasmic sperm injection बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, इसमें इंट्रा है इंटर नहीं है, आप इसका विशेष ध्यान देंगे। I U I intra uterine insemination, B A C bacterial artificial chromosome, Y A C yeast artificial chromosome and H G P human genome project, तो ये इंपॉर्टेंट है। और हम देख लेते हैं नेक्स्ट जो फुल फॉर्म है, N A C O national AIDS control organisation, N G O non governmental organisation, C A T computerised axial tomography, B P D borderline personality disorder, R A P D random amplification of polymorphic D N A, N D V new cattle disease virus. ये फुल फॉर्म है। फुल फॉर्म हालांकि पूरे फुल फॉर्म हम एक ही जगह करवा दे रहे हैं तो आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होगी फुल फॉर्म खोजने में। तो आप फुल फॉर्म यहाँ से पूरा कवर कर सकते हैं और फुल फॉर्म एक ना एक कुल पूछा ही जाता है। अभी जैसे अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी का एग्जाम हुआ तो उसमें भी फुल फॉर्म पूछा गया था। M O A T multiple ovulation embryo transfer technology, S N P S single nucleotide polymorphism, V N T R variable number of tandem repeat unit, finger printing से एलिस जेफरी बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको आप देख लेंगे। C M I central mediated immunity, M L T पचास परसेंट माल्ट आपको पता ही है, हम वीडियो में करवा चुके हैं। Mucosa associated lymph tissue, ELISA enzyme linked immunosorbent assay, ELISA test किसके लिए होता है आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। L D S, L D S lysergic acid diethyl amides, S C P single cell protein का एग्जाम्पल आप बताएंगे जो है। L A B lactic acid bacteria, lactobacillus, lactobacillus आपको पता ही है lactic acid bacteria. B O D biochemical oxygen demand, I A R I Indian agriculture research institute, Indian agriculture research institute new Delhi में है। K U K V I C Khadi and village industries commission, E F B European federation of biotechnology, G M O genetically modified organism, P C R polymerase chain reaction, polymerase chain reaction बहुत इंपॉर्टेंट आप देख लेंगे, पी सी आर आप देख लेंगे। पी सी आर हालांकि हमने बायोटेक्नोलॉजी बहुत अच्छे से करवाई, बहुत बार पूछता पी सी आर, बायोटेक्नोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है। G E A C genetic engineering approval committee, D F C detritus food chain, G F C grazing food chain, P I L public interest litigation, J F M joint forest management, C P C B central pollution control board, A D A adenine deaminase, B T bacillus thuringiensis बहुत इंपॉर्टेंट है, P K U phenylketonuria, P M L N polymorphic nuclear leukocyte. आगे वीडियो हम देख लेते हैं, जो भी फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और यहाँ पे जो डेट दिया बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट कब हुआ था, 1980 में। जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट 1980, एयर एक्ट 1981, applicable noise act में बदला था उन्नीस सौ सत्तासी में, इन्वायरमेंटल एक्ट उन्नीस सौ छियासी, वाटर एक्ट उन्नीस सौ चौहत्तर, सी पी दो हज़ार उन्नीस, इंसेक्टिसाइड एक्ट उन्नीस सौ अड़सठ, नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी उन्नीस सौ अट्ठासी। स्ट्रॉन्शियम देख लेते हैं, इस एक कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट है, हालांकि इंपॉर्टेंट पॉइंट है। स्ट्रॉन्शियम नब्बे जो होता है is also जो एक काज करता है, बोन कैंसर काज कर सकता है, ब्लड में कैंसर काज कर सकता है, टिश्यू डिजनरेट कर सकता है। It is most dangerous of the homo sapiens. उन्नीस सौ पंचानवे ये नीट का आया हुआ क्वेश्चन है, हालांकि पहले ए पी एम टी हुआ करता था। ये जो आपको फिगर दिख रहा है, चित्र दिख रहा है, चित्र बहुत इंपॉर्टेंट है, आप चित्र का विशेष ध्यान देंगे क्योंकि इसका आर्डर में पूछ लेता है, ऐसे चार ऑप्शन दे देगा और पूछ लेगा असेंडिंग डिसेंडिंग और इसमें कितना परसेंट किसका है। तो कार्बन डाइऑक्साइड का साठ परसेंट है, मीथेन का बीस परसेंट है, C F C chlorofluorocarbon, C F C very important chlorofluorocarbon चौदह परसेंट है, N two O six percent है। ये है ग्राफ रहा जो है जो पाए जा रहे हैं। यहाँ से इंपॉर्टेंट बहुत क्वेश्चंस आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ से आपको बताएंगे जो क्वेश्चंस आया हुआ है, नीट 2018 का क्वेश्चंस रहा है एमेंसलिज्म, और इसका एग्जाम्पल था पेनिसिलियम, बहुत ही स्टूडेंट गलत करके आए थे। और ये बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि cppnet में यहाँ से क्वेश्चन पूछना कंपलसरी है। cppnet का हालांकि अच्छा पेपर बनता है, क्वेश्चन ऐसा नहीं बनता जो अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी में आया था। cppnet के जो क्वेश्चंस बनते हैं वो भी अच्छे क्वेश्चंस होते हैं। तो आप लोग प्रीवियस ईयर नीट के क्वेश्चंस लगाते रहिए। हम बीच बीच में आप लोग को जो है चैप्टर जब पढ़ाते हैं, जो एनसीआर करवाते हैं, उसमें लास्ट में प्रीवियस ईयर के नीट के क्वेश्चंस हम पच्चीस तीस क्वेश्चन करवा देते हैं, तो आप लोग वहाँ से भी कवर कर सकते हैं अच्छे से। जैसे पॉजिटिव पॉजिटिव हुआ तो म्यूचुअलिज्म, म्यूचुअलिज्म वो होता है जैसे एल्गी फंजाई का हो गया, उनका रिलेशनशिप हो गया, तो जैसे म्यूचुअलिज्म हो गया मतलब दोनों को फ़ायदा हो रहा है। निगेटिव निगेटिव हो गया तो कंपटीशन हो गया, मतलब दोनों कंपटीशन में है। और पॉजिटिव निगेटिव हो गया तो एक फ़ायदे में एक कंपटीशन में है, मतलब एक का घाटा है, एक पॉजिटिव निगेटिव मतलब एक का घाटा है। तो प्रीडेशन हो गया, पॉजिटिव निगेटिव मतलब एक का फ़ायदा है एक का घाटा है। पैरासिटिज्म हो गया, पॉजिटिव जीरो मतलब एक का फ़ायदा है दूसरे का कुछ नहीं, मतलब उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा उस पर रहने पे।
कमेंसलिज्म हो गया और निगेटिव जीरो मतलब एक को घाटा हो रहा है दूसरे को कुछ नहीं होगा, तो एमेंसलिज्म इसका इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Commensalism, amensalism, parasitism, predation, common competition और म्यूचुअलिज्म। म्यूचुअलिज्म को अधिकतर लोगों को पता रहता है एल्गी और फंजाई, लेकिन एमेंसलिज्म और कमेंसलिज्म इसका नहीं पता रहता है, तो आप लोग इसका विशेष ध्यान देंगे, इसको आप याद कर लेंगे, नहीं इसको आप सीधा रट लेंगे क्योंकि ये डाटा पूछ लेता है। तो ये डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है जो हम डाटा कराएं, जैसे D N upon D T, D N upon D T, यहाँ पे आप देख लेंगे कैपिटल एन में है कि स्मॉल एन में है, कैपिटल डी है कि स्मॉल डी, विशेष इसका ध्यान दें क्योंकि चार ऑप्शन बता देते हैं ऐसे ही और आप चार ऑप्शन में जो है विचार नहीं कर पाते हैं और उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो D N upon D T equal to R N K minus N by K, D N upon D T equal to R N K minus N by K, N equal to है population density at time T है, आर क्या है intrinsic rate of natural increase है, के क्या है कैरिंग कैपेसिटी है। क्वेश्चन एक पूछा था CPPNET में 2018 में क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ पे देख रहे हैं नीट 2017 का भी ये क्वेश्चन रहा हुआ है। तो हम ये बार बार हम आपसे कह रहे हैं जो नीट के क्वेश्चंस हैं ये CPPNET में रिपीट करते हैं, तो आप इसका विशेष ध्यान देंगे। और ये जो आपको दिख रहा है ये चित्र दिख रहा है, हालांकि ये चित्र बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ग्राफ से यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है, हम आपको बताएंगे जो क्वेश्चन आया हुआ है। ये देखेंगे एक्सटर्नल लेवल है, इंटरनल लेवल है और पार्शियल रेगुलेटर है, रेगुलेटर है, कन्फर्मर है। कन्फर्मर क्या मतलब कोई चेंज नहीं होगा, चेंज किस में नहीं होगा, 99% प्लांट है और फ्यू एनिमल्स हैं जिसके अंदर कोई चेंज नहीं होगा। और जो रेगुलेटर हैं उनके अंदर देखेंगे all birds, mammals and few vertebrates and invertebrates आ जाएंगे। ये क्वेश्चन पूछा था, कन्फर्मर से पूछ लिया था CPPNET 2019 में। और ऐसे ही ग्राफ तो दिया नहीं था लेकिन क्वेश्चन पूछ लिया था, ग्राफ नहीं आता लेकिन यहाँ से क्वेश्चन पुटअप हो जाता है, ग्राफ पे भी पुटअप होता है और थ्योरी में भी ऐसे क्वेश्चन पुटअप हो जाते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट है उसको हम एक एक्सक्लूसिव सीरीज़ बना के करवा रहे हैं। और फिर आगे देख लेते हैं जो इम्पोर्टेंट है। यहाँ से स्टूडेंट काफ़ी कंफ्यूज होते हैं, यूनिसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल और हर्माफ्रोडाइट, ये सारी कन्फ्यूजन्स आपकी दूर हो जाएंगी आज। यूनिसेक्सुअल क्या होता है, मेल प्लस फीमेल जो है होती है अलग अलग बॉडी में होते हैं, मेल एंड फीमेल अलग अलग बॉडी में होंगे तो उसको यूनिसेक्सुअल कह सकते हैं, हेट्रोथैलिक कह सकते हैं, डाइसियस कह सकते हैं। तो डाइसियस मेल और फीमेल, मेल में जैसे स्टेमन हो गया, फीमेल में हो गया पिस्टिल हो गया। Dioecious papaya and date palm, papaya पपीता देखे होंगे तो मेल का अलग पार्ट प्लांट होता है, जैसे जो हो जाता है वो, अ, बंझा जिसको कहते हैं, मेल का अलग हो जाता है, इसके बाद फीमेल का जो है वो अलग रहता है, मतलब जिसमें फ्रूट्स वगैरह लगते हैं। तो आप देखे होंगे गांव वगैरह के जो स्टूडेंट होंगे वो विशेषकर देखते रहते हैं जो है ये सब चीज़ें, तो पपाया वगैरह उनके घर पे भी होता है, तो ये सब चीज़ आप देखे होंगे जो है। एनिमल में जैसे कॉकरोच, आप देखे होंगे कॉकरोच में क्या होता है कि मेल और फीमेल जो है अलग अलग होते हैं। प्लांट में जैसे मार्केंसिया होगा, मार्केंसिया में आप देखे होंगे कि मेल अलग होता है, फीमेल अलग होती है, जिसमें आर्किगोनियम होता है, इसके बाद एंथ्रीडियम होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आर्किगोनियम एंथ्रीडियम कहाँ किसमें पाया जाता है, मेल में पाया जाता है, फीमेल पाया जाता है। इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि CPPNET 2019 में क्वेश्चन पूछा गया था कि फीमेल में कौन सा होता है, मतलब ये फ्लावर जो है फीमेल में जानते हैं चेहरा खिला खिला, मतलब जो है इसमें वो पाया जाएगा जो है। तो इसलिए आप वहाँ से जो है देख लेंगे, फिगर से भी क्वेश्चंस आ जाते हैं, थ्योरी बना के पूछ लेते हैं। बाइसेक्सुअल क्या है, मेल प्लस फीमेल एक ही बॉडी में पाया जाता है तो उसको बाइसेक्सुअल कहते हैं। अगर फंजाई और प्लांट में बात करें, और होमोथैलिक भी इसको कहते हैं, मोनोइसियस भी कह सकते हैं। तो कुकुरबिट्स, कारा एंड कोकोनट, कारा में देखेंगे तो मेल और फीमेल एक ही पाया जाता है, ऊपर नीचे। एनिमल बात करेंगे अर्थवार्म, स्पंज, टैपवार्म, अर्थवार्म में भी देखेंगे मेल और फीमेल एक ही पाया जाता है, टैपवार्म भी और लीच में भी, हर्मा फ्लोराइड्स में भी देखेंगे इसमें भी मेल और फीमेल एक ही पाया जाता है। और इसको देख लेते हैं, गैमेट देख लेते हैं जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। Fruit fly, house fly, onion, maize, rice, apple, ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि यहाँ से पूछ लेता है कौन एन है कौन टू एन है। आप इसको ऐसे याद रखेंगे जो है, जैसे आपको हम बता दे रहे हैं, जैसे फ्रूट फ्लाई है, हाउस फ्लाई है, ओनियन, मेज, राइस, तो चार छः आठ दस बारह ऐसे आठ है, इवन नंबर है, तो आप यहाँ से आराम से याद कर सकते हैं चार छः आठ दस बारह। तो गैमिट एन की हम बात करें, टू एन की बात हम नहीं कर रहे हैं। फ्रूट फ्लाई जैसे हाउस फ्लाई है, ओनियन है, मेज है, राइस है, चार छः आठ दस बारह, तो ऐसे याद कर लेंगे चार छः आठ दस बारह। और फिर यहाँ तीन शिफ्ट अलग बना के याद कर लेंगे, जैसे हम याद किए हैं वैसे आपको भी बता दे रहे हैं। ये ऐसे याद कर लेंगे, apple red cat, apple red cat सत्रह उन्नीस इक्कीस, दो का डिफरेंस है, एप्पल रेड कैट दो का डिफरेंस सत्रह उन्नीस इक्कीस। ह्यूमन पोटैटो का, ह्यूमन का आपको पता ही है तेईस होता है, और पोटैटो का ह्यूमन का भी A B M Atal Bihari Vajpayee medical university में क्वेश्चन आया हुआ था, ह्यूमन का आया हुआ था। तो ह्यूमन का आपको पता ही है टू एन, तो फोर्टी सिक्स हो जाएगा, एन में ट्वेंटी थ्री, पोटैटो में ट्वेंटी फोर, तेईस चौबीस आपको पता ही है, डाग में उनतालीस, आप एक याद कर लीजिए। बाकी आप लोग को जो है ऐसे ही आठ इवन बना के याद कर लेंगे जैसे बताए हैं। और फिर आगे हम देख लेते हैं जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेता है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन हर साल आ जाता है। और इस चैप्टर में जेनेटिक्स से डाउन सिंड्रोम क्या होता है, क्लिनफेल्टर सिंड्रोम क्या होता है, टर्नर सिंड्रोम क्या होता है। डाउन सिंड्रोम में ट्राइसोमी इक्कीसवीं क्रोमोसोम की हो जाती है, इसको डिसजंक्शन भी कह सकते हैं, डिसजंक्शन जो कि क्वेश्चन पूछ लिया था CPPNET 2018 में। और डाउन सिंड्रोम को हम जो है मंगोलाइड आईडीओसी कह सकते हैं। और ये ट्राइसोमी ऑफ इक्कीसवीं क्रोमोसोम के कारण होती है, इसको डिस्कवर किए थे लैंगडन डाउन ने डिस्कवर इसको किया था जो है उन्नीस सौ अट्ठारह सौ छाछठ में। इसको हालांकि डेट वगैरह नहीं पूछी जाती कौन डिस्कवर किया था, इसको इसको पूछ सकता है। और अधिकतर पूछता है कि डाउन सिंड्रोम जो होता है ट्राइसोमी ऑफ इक्कीसवीं क्रोमोसोम के कारण होता है। और इसमें क्या क्या होता है, इसमें आप जो देखेंगे यहाँ जो यहाँ पे अंडरलाइन है वो है The affected individual is shorter duration with small rounded head, furrow tongue and partial open mouth. आप इसका फिगर देख लेंगे, पेज नंबर 90 पे बना हुआ फिगर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि फिगर से ही डाउन सिंड्रोम आपको समझ में आ जाएगा। Palm is broad with characteristic palm creases, physical, psychomotor and mental development is retarded. तो मेंटली भी वो थोड़ा डिस्टर्ब रहता है और उसका जो जीभ होगा वो थोड़ा फरो टाइप का रहता है और ट्राइसोमी ऑफ इक्कीसवीं क्रोमोजोम के कारण होता है डाउन सिंड्रोम। क्लिनफेल्टर सिंड्रोम क्या होता है? क्लिनफेल्टर सिंड्रोम में एक क्रोमोजोम की एक्स्ट्रा कॉपी हो जाती है और जिस क्रोमोजोम की एक्स्ट्रा कॉपी होती है वो क्रोमोजोम एक्स है, मतलब उसके अंदर एक्स एक्स वाई हो जाता है, मतलब forty seven X X Y हो जाता है। सच सच इंडिविजुअल वो individual has over or masculine development, however the female development of the breast, मतलब उनके अंदर जो है गाइनेकोमेस्टिया हो जाता है and also spread. Such individual are sterile, वो इंडिविजुअल जो है स्ट्राइल हो जाते हैं। टर्नर सिंड्रोम के बारे में बताते हैं। टर्नर सिंड्रोम में एक क्रोमोजोम की एब्सेंस हो जाता है, टर्नर सिंड्रोम में एक क्रोमोजोम कम हो जाता है और क्लिनफेल्टर सिंड्रोम में एक क्रोमोजोम की संख्या बढ़ जाती है। तो टर्नर सिंड्रोम में एक की संख्या कम हो जाती है, मतलब इसमें हो जाता है forty five with X zero हो जाता है। Such female are sterile and ovaries are rudimentary, ये फीमेल्स स्ट्राइल होती हैं और ओवरी इनकी रूडिमेंट्री हो जाती। मतलब टर्नर सिंड्रोम जो है ये फीमेल में होता है, क्लिनफेल्टर सिंड्रोम जो है ये मेल में होता है। सेक्सुअल करेक्टर इसमें जो है ये सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर लैक हो जाता है और मैच्योरेशन साइकिल इनकी स्टॉप हो जाती है। तो ये Down syndrome, Klinefelter syndrome, Turner syndrome, बाकी दो सिंड्रोम अलग से एक्स्ट्रा हैं, इसको भी आप विशेष ध्यान देंगे। Patau syndrome and cri du chat syndrome. Patau syndrome क्या हो जाता है? Due to trisomy of thirteen autosome, इसमें थर्टींथ क्रोमोजोम की ऑटोसोमी हो जाती है। और क्राई do chat syndrome में क्या होता है? Due to deletion of short arm of fifth chromosome, इसमें पांचवें क्रोमोजोम की डिलीशन हो जाता है। तो ये वीडियो रहा जो है N C R T exclusive point two, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसको आप देख लेंगे। जो इंपॉर्टेंट हम लग रहा है वो जो है एक्सक्लूसिव पॉइंट में करवा दे रहे हैं। बाकी आप लोग के लिए एन सी आर सीरीज तो चल ही रही है, एन सी आर सीरीज जो ट्वेल्थ का पोर्शन बचा हुआ उसको भी हम कवर करवाएंगे और क्वेश्चंस होते रहेंगे बीच बीच में। हम बता देंगे कि CPPNET के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आए हुए हैं और 2019 के पूरे क्वेश्चंस हम आप लोग को एक एक क्वेश्चंस करवा देंगे जो है, और बीच बीच में हम ये भी बताते चल रहे हैं। तो आप लोग यहाँ से पूरा रिवीजन कर सकते हैं। अगर आपको डाउट्स है तो Instagram लिंक है, वहाँ से आप अपने डाउट सॉल्व कर लिया करिए अगर आपको फिजिक्स में कोई भी डाउट हो रहा है। बाकी इलेवंथ का पोर्शन जो लेकर आ रहे हो Abhinav Yadav M B B S M L medical college से लेकर आ रहे हैं, तो उनको भी हम I D दे दिए हैं, तो वहाँ से लॉगिन करके और वीडियो टाइम टू टाइम वो भी अपलोड करते रहेंगे जैसे उनको टाइम मिलेगा। तो आप लोग इस चैनल से पूरा अपना फ़ायदा उठा सकते हैं और इसी साल स्टूडेंट जो सिलेक्शन लेना चाहते हो अच्छे से अपना पढ़ के सिलेक्शन ले सकते हैं। और बाकी आप लोग अपना रिवीजन करते रहिए जो पुराना पढ़े हुए हैं, बाकी ज़्यादा इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग को सारे मटेरियल्स और सारी चीज़ें प्रोवाइड हो जाएंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। जय हिंद।